बूर्णी देरोट डीथ्टूदेंस लेट पब तब तोपिक यो निए यू निए यू निन जन्मारा किन्टीनिव चल रहा हूं उसी का सेकेंड पाथ है निना इन्माराई बेवी स्पैरो घोड़ा ओक हे नीना एंड दो बेबी स्पैरोज यह जो है आपका चाप्टर यूनीट वन का जो पार्ट टू है उसका है तो लेट स्टार्ट अपर्स्ट हम इस चाप्टर का एक्स्प्लेनेशन देख लेते हैं मैं जो आपको यह चाप्टर एक्स्प्लेन करवा रहे हूं उससे आपको केरफुली अंडर्स्टूट करना है तो जो जब एक्जाम आएगा तो आपको ऐसे ही चाप्टर के बीच में से क्वेशन बना कर दिये जाएंगे तो आपको एक एक पॉइंट जो भी है उसे रिमेंबर रखना है ताकि जब एक्जाम में क्वेशन आए तो आप उसे राइट कर सके आपका लास्ट टेम जैसे एक्जाम हुआ था वैसे ही एक्जाम होगा कि मतलब आपको content में से question दिया गया था अलग से जो बने हुए question है उस में से question नहीं आये थे आपको आपको जो भी questions आये ते हो कहा है से आये चाप्टर के अंदर से meaning content से हमने बना कर दिया था तो इसके लिए necessary है कि आप content को अच्छे से समझे ओके तो ये based option है आपके लिए कि हमने revision start कर दिया है तो हम क्या करेंगे revision में हम पूरे content को मैं आपको समझा रहे हैं तो आपको उसमें से उसे carefully क्या करना है understood करना है okay so let's start Nina and the baby sparrow okay there was great joy in Nina's house Nina's aunt was getting married Nina, her father, mother and little brother were all going to Delhi for wedding everyone was happy except Nina means ये आपकी beautiful से story है जिसमें ये story इसके बारे में है Nina name की one girl है इसके बारे में और baby sparrow okay उनके बारे में यह story है तो यहाँ पर दिया है there was great joy in Nina's house मतलब Nina के house में जो है बहुत ही जादा खुशी का माहूल था Nina's aunt was getting married अब Nina की जो aunt है वो merit करके मतलब Nina की aunt की merit की तो अब इसमें जो aunt है aunt means या तो उसकी मौसी हो सकती है या उसकी बुवा हो सकती है right या फिर उसके चाची हो सकती है चाची नहीं हो सकती है मतलब जो शादी हो रही है तो बुवा या फिर मौसी उन्हें इंगलिस में aunt कहा जाता है न तो Nina's aunt was getting married तो Nina her father and little brother and little brother were all going to Delhi for wedding तो Nina उसके पापा एंड उसके ममा एंड हर little brother उसका छोटा भाई ये सभी लोग जो है कहां जा रहे थे शादी में जा रहे थे डेली शादी के लिए डेली जा रहे थे and everyone was happy except Nina everyone means सभी जो है बहुत ज़्यादा खुश थे except Nina except Nina means Nina को छोड़ कर Nina जो है वो happy नहीं थी her mother took her to the market to buy a new dress Nina की जो mother है वो उसे market लेके गई कि उसके लिए new dress purchase कर दे what color would you like? वो mother asked what color would you like? जो Nina की mother है वो उनसे कहती है कि आपको कौन सा color पसंद है I don't want a new dress mother said Nina Nina ने कहा I don't want a new dress मुझे कोई new dress नहीं चाहिए मम्मा ऐसा Nina ने कहा सलवार कमीच then Nina shook her head जब उनकी मम्मा ने पूछा कि सलवार कमीच चाहिए तो जो Nina है उसने हा में सर हिला दिया SH double के सुख मिल्स होता है हा में सर हिलाना जैसे कुछ बाते हम हा नहीं बोलते तो वैसे सर हिला के yes no बोलते देना तो वैसे ही जो Nina है उसने सर हिला कर कहां हां then after what about those dolly white shoes you shall last week फिर उनकी मम कहती है कि तुम जो है last week हमने जो shoes देखे थे white color के उनके बारे में क्या कहती हो मतलब उने खरीदना है उनने पर्चेस करना है I don't want those either thank you mother जो फिर Nina कहती है I don't want those मुझे कुछ भी नहीं चाहिए thank you mom उने ममा को बोलती कि ममा मुझे कुछ भी नहीं चाहिए thank you Nina mother was upset फिर जो ऐसा सुनकर जो Nina की mother है हो क्या हो गई upset हो गई उदास हो गई but she did not but she said nothing but she said nothing but उनोंने कुछ भी नहीं कहा they went back home and had lunch फिर जो है वो घर वापस आए घर वापस चले गए और फिर लंच करने लगे आफ्टर लंच मदर कैम एंड शेट नियर नीना जैसे ही लंच किया उनोंने तो आफ्टर लंच जो मदर है वो नीना के पास आए उनके पास बैठी and what is a child और उनसे पूछा बिच्चे क्या है क्या हुआ why did you say no to everything मतलब आप हर चीज के लिए मना क्यों कर रही हो ना बिकॉस जो क्या होता है कि जिसके वैडिंग वाला मतलब अपने होम में वैडिंग वाला माहूल होता है तो हम new new cloths wear करते हैं अब ऐसे situation में अगर पहले जो है कोई अगर इतना excited हो cloths के लिए, dresses के लिए, suits के लिए, sandals के लिए और suddenly वो हर चीज के लिए मना करने लगे तो obviously थोड़ा हम worried होने लगते, परिशान होने लगते उनके लिए कि वो ऐसा क्यों कर रहे है क्या problem होगी तो ऐसे ही जो नीना की मदर है वो upset हो गई बट उन्होंने कुछ भी नहीं कहा और फिर जो है लंच के बाद वो नीना से मिलने के लिए गई उनके पास बैटी और उनसे पूछा कि what is it नीना, मतलब बच्चे क्या हो गया है, why did you show no to anything everything I think मतलब आप हर बात के लिए मना क्यों कर रही हो okay here's Nina and her mother और ये उनकी mother है Miss Mama then after mother I don't want to go to the wedding जो फिर नीना है अपने mom से कहती है कि ममा मैं wedding में नहीं जाना चाहती wedding में साधी में नहीं जाना चाहती but why फिर ममा हुन से पुछते but क्यों नहीं जाना चाहती तो नीना सैड nothing नीना ने कुछ भी नहीं कहा instead two big tears rolled down her cheeks कुछ भी नहीं कहा और जो है नीना की आखों से बड़े बड़े आशु निकल आये उसके गालों पर मतलब जो है नीना ने मदर कारण नहीं बताया कि वो क्यों नहीं जाना चाहती और वो रोने लगी mother put her arms around नीना don't cry my way don't cry और फिर mother ने क्या किया कि जो है उसे hug कर लिया अपनी arms निकाली और अपनी arms में उनको कर लिया मैं सुने hug कर लिया गले लगा लिया और कहा don't cry रो मत फिर जो है नीना कहती है my pet she said why don't you tell me what's bothering you फिर जो है नीना कहती है कि mama my pet मेरे pet pet में जो उसके पालतू थी फिर उनकी ममा कहती है why don't you tell me आपने मुझे क्यों नहीं बताया then more tears roll down नीना's cheeks नीना के आखों से और ज़्यादा tears निकलने लगे और ज़्यादा आशू निकलने लगे mother she said there's a sparrow's nest on the bookshelf in my room फिर जो है नीना अपनी मॉम को कहती है कि mama there's a sparrow's nest on the bookshelf in my room कि mama मेरे रूम में जो bookshelf है मतलब मेरी books रखने की जो अलमीरा है वहाँ पर जो है वहाँ पर जो है बेबी वहाँ पर sparrow का nest है bookshelf option आया था table आया था काफी सार स्टूडेंट ने wrong right किये थे बट जो maximum students है उन्होंने right answer था उसका की bookshelf तो जो sparrow का nest थे वो कहा था नेहा के रूम में उसकी bookshelf में था ओके एंड फिर जो नेहा बताती है कि मम्मा मेरे रूम में जो bookshelf है वहाँ पर sparrow का nest है and there are two baby sparrows in the nest और उस nest में two baby sparrow है means two छोटी छोटी जो है baby sparrow means sparrow की के बच्चे है I see sad mother तो मम ने कहा कि मैंने देखा they are just beginning to get their feeders and growing up makes them so hungry all day long they cry chip chip asking for food फिर जो है नेहा कहती है कि मम्मा वो जो है अभी just उनका beginning है मतलब उनके जो feeders है just अभी starting है उनकी विकाज वो जो जो है अभी आग में से निकले ही है और वो बहुत ही small है उनके feeders भी grow नहीं हुए है अभी grow करना start हुए है उनके feeders और वो जो है बहुत ज़्यादा and growing up max them so hungry और जैसे जैसे वो grow करते जा रहे हैं बड़े होते जाते हैं तो उन्हें जो है भूग भी ज़्यादा लगती है and वो क्या करते हैं कि all day chip chip करके food के लिए chip chip करते रहते हैं I see, said mother मदर ने कहा मैंने देखा है If we go, the whole place will be locked and how will papa and mama's perros feed their babies फिर जो नीना मॉम से कहती है कि mama, if we go, यदि हम चले जाएंगे the whole place will be locked हम जो है, whole place, अपने पूरे place को मतलब अपने पूरे house को लॉक करके चले जाएंगे तो फिर जो mama and papa sparrows, अपनी baby sparrows को feeding कैसे कराएंगे, खाना कैसे खिलाएंगे ओ नीना, cried mother giving her a big hug फिर जो उनकी ममा है, वो नीना को एकदम प्यार से hug कर लेती है उनके आखों में भी जो है जो tears आ जाते हैं और फिर वो नीना को hug कर लेती है मिन्स गले लगा लेती है is that why you don't want to go to the wedding but that's no problem at all we all leave the window open बट जो mother है, वो कहते है कि बस आप इती से बात के लिए जो है, वैडिंग में आने से मना कर रहे थे ये तो कोई बड़ी problem नहीं है हम जो है, विंडो को खोले छोड़ कर चले जाएंगे oh can we mother, can we really फिर जो निगहा है वो थोड़ी happy हो जाती है और गोती है, ममा क्या हम ऐसा कर सकते है क्या हम ऐसा कर सकते है ममा, really सच मुच yes, yes, we'll remove all your things from the room and lock the door on the outside तो फिर जो ममा कहते है, yes हाँ, हम आपके जो रूम की all things जो है, all things उने क्या कर देंगे आपके रूम से रिमू कर देंगे means, निकाल देंगे और जो आपका रूम है, उसे बाहर से outside means, बाहर से lock कर देंगे so the so the house will be perfectly safe and पापा और ममा स्पेरोज can come and go freely too हम जो है, आपके रूम की जो भी things है, उन्हें आपके रूम से रिमू कर देंगे और आपके रूम को बाहर से lock कर देंगे और आपके रूम की window open रख देंगे जिससे कि हमारा जो house है, वो भी perfectly safe रहेगा, सुरक्षित रहेगा और जो पापा और ममा स्पेरोज है, वो भी easily, freely जो है, आजाके अपने बेबी को feeding कर देंगे just think, Nina, will you enjoy yourself at the wedding? the baby's perros will be getting nice and fat in their nest, good idea, isn't it? फिर जो ममा है वो कहते हैं कि सोचो, think Nina, means सोचो Nina, will you enjoy yourself at the wedding? मतलब जब तुम वेडिंग में enjoy कर रही होगी, तो जो baby sparrows है, वो भी क्या हो जाएंगी? नाइस हो जाएंगी और fat हो जाएंगी उनके nest में जो है, वो big हो जाएंगी, grow कर जाएंगी और वो भी अच्छी और जो है, बोटी हो जाएंगी, good idea, isn't it? तो किती कि यहाँ जो है, बहुत ही अच्छा idea है, it was a good idea, when Nina come back from the wedding, there was two plump little sparrows flying all over the room and wasn't Nina thrilled, यह नीना क्याती किया जो है, बहुत अच्छा idea था, बहुत कैसा था? ममा का जो idea था, वो बहुत ही अच्छा था, when Nina come back from the wedding, जब नीना शादीशे वापस आई, there were two plump little sparrows flowing all over the room उन्होंने देखा कि जो है, two little little sparrows, plump means होता है, gold matol plump means, gold matol, तो जो है, two plump little sparrows, gold matol, चोटी-चोटी sparrows जो है, पूरे room में क्या कर रही थी? fly कर रही थी, and wasn't Nina thrilled, और फिर जो है, Nina की खुशी का टिकाना नी रहा, जो Nina है, उन्हें देखकर बहुत ज़्यादा happy होगे okay, the students, tell me, कैसे लगे आपको यह story, nice ना, okay, तो जो यह story है, इनके writer है, प्रतिभानाथ, प्रतिभानाथ ने जो है, यह story, write की है, okay, then, reading is fun, reading is fun, and inner reading is fun, total four questions, first is, why was there great joy in Nina's house, why was there great joy in Nina's house, नीना के house में जो है, किस खुशी कमा होलता, why, why was there great joy in Nina's house, तो क्या था नीना के house में, नीना's aunt was getting married, and everyone in the house was going to Delhi for the wedding, जो है, नीना की aunt की जो है, married थी, और सभी लोग जो है, बहुत ज़्यादा खुश थे, because वो सभी wedding के लिए देल ली जा रहे थे, then, question number two, why was Nina worried, नीना परिशान क्यों थी, तो नीना was worried about baby sparrow, जो नीना है, वो baby sparrow के लिए worried थी, ओके, then question number third, what did mother suggest, mother ने क्या suggest किया, mother suggest that they will let the window open for the papa and mama sparrow and lock rest of the house, की वो क्या करेंगे, की जो है, mother ने suggest किया, की हम window open रखेंगे, जिससे की पपा and mama sparrow जो है, आकर अपने baby sparrow को fitting करा पाएंगे, the next question is, what did नीना find, when she come back from the wedding, जब नीना वैडिंग से वापस आई, तो उन्होंने क्या पाया, answer is, नीना found two plump little sparrow's flying all over the room, नीना ने पाया, की जो है, two plump little sparrow's, पूरे रूम में क्या कर रही है, fly कर रही है, उड रही है, right now, the next is, talk time, and in a talk time, how do baby sparrow's eat, baby sparrow's कैसे eat करती है, तो जब baby sparrow's बहुत small होती है, तो जो उनके पपा एंड मामा sparrow's है, वही क्या करते है, उनके बीक में बीक डाल कर उन्हें feeding कराते है, and the next, what new things would you like to wear for a wedding, you can say, I would like to wear, मतलब आपको वेडिंग में क्या पहनना पसंद है, है ना, तो आप उसके लिए राइट कर सकते है, I would like to, मतलब आपको क्या पहनना पसंद है, like this, आपको जो है, as you wish, आप अपनी पसंद से राइट करेंगे, आपको फ्रॉक पहनना पसंद है, आपको जीज टी-शिर्ट पहनना पसंद है, आपको घागरा चोली पहनना पसंद है, है ना, आपको जो है, और भी ड्रेशेश आते हैं, लॉग ड्रेश, वन पीस, ये आपको इसमें से जो भी पहनना पसंद है, आपको राइट करेंगे, अफिशल वार, कमीज, टॉप स्कूर्ट, डांग्रीज, है ना, तो आपको जो भी पहनना पसंद है, आपको राइट करेंगे, I would like to, then after उसके बाद आपको जो भी पसंद ह बॉइज में, बॉइज में सेरवानी होती है, और क्या होता है, जीन्स, टी शर्ट, जीन्स सर्ट, ब्लैजर, ओके, तो ये आप राइट करेंगे, then after, picture story, picture story, number the jumble, picture story correctly, then write the story in proper order, तो ये हम कर चुके है, ये story दी है, हमें इसे according to story, proper order में अरेंज करना था, तो फर्स्ट आएगा इसमें, नीना is sad, कि नीना क्या है, sad है, then mother asks why, मदर उन से पूछती है, कि क्यों, मतलब वो क्यों sad है, then third number पहेगा, नीना does not want to leave the baby sparrows alone, क्योंकि जो baby लीना है, वो baby sparrows को अके लिए छोड़ कर नहीं जाना चाहती, then mother says, we will leave the window open, and then last, नीना is happy again, और जो है, नीना फिर से happy हो जाती है, then after, यहाँ पर क्या करना था, हमें, write the story here, यहाँ पर जो है, जो story हमने बिफोर देखी थी, उसे यहाँ पर sequentially write करना है, first, नीना is sad, second, mother asks why, third, नीना does not want to leave the baby sparrows alone, fourth, mother says, we will leave the window open, and fifth, नीना is happy again, okay, then after, word building, and in a word building, write down suitable words, describing each picture, pick up the words from the list given below, describing word write करना है, इसके लिए, यहाँ पर words दिये है, beautiful, black, red, happy, tall, fat, okay, तो इन pictures को देखके, हमें जो है, उसके लिए describing word write करना है, like this, first, यह men को, यह जो women है, कैसी लग रही है, आपको beautiful लग रही है, black लग रही है, red लग रही है, happy लग रही है, tall लग रही है, फिर fat लग रही है, तो हमें कैसी लग रही है, man, a fat woman, woman, मतलब यह बहुत मूटी है, then rose, तो red rose, a boy, a happy boy, खुश लग रहा है boy, then, peacock, तो a beautiful peacock, board कैसा दिख रहा है, black, तो a black board, and a man कैसा दिख रहा है, tall, तो यह tall man, मतलब यह क्या कर रहा है, describe कर रहा है, means, बता रहा है, कि यह कैसा है, then, say aloud, say aloud, mean some words दिये है, हमें loudly इन words को बोलना है, like this first, spoil, share with me, आपको भी मेरे साथ बोलना है, at first, मैं बोलूँगी, उसके बाद आपको repeat करना है, okay, spoil, से spoil, sparrow, sparrow, school, school, skirt, skirt, scold, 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 sport, sport, speak, speak, scout, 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 skip, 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 and last is skin, skin, okay, s-k-i-n, skin, okay, dear students, so, do you understood this story, आपको यह स्टूरी समझाई, okay, let's, today's your homework, and today's your homework is, आज़का आपका homework है, in a page number 17, page number 17 में, reading is fun में, यह जो four questions दिये है, इनके answer आपको write करवा चुकी हूँ में, पहले, right, आपको क्या करने है, पहले कि जो आपने write किया है, इस chapter के यह question answer, वो open करना है, और वहाँ से इन four questions के answer, write करने है, two times, and उन्हें memorize करना है, उन्हें याद करना है, okay, so that is all today, thank you.